Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में international artist day के बारे में जानेंगे। ये हर साल 25 October को मनाया जाता है, जो कलाकारों और उनके द्वारा किए गए सभी योगदानों का सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। अब इसके इतिहास के बारे में जानते हैं। कनाडाई कलाकार Chris MacClure ने 2004 में इस दिवस की शुरुआत की थी। तब से 25 October ऐसा दिन है जो कलाकारों द्वारा समाज को दिए गए सभी योगदानों का सम्मान करता है। Chris MacClure का उद्देश्य था कि काम करने वाले कलाकारों को उनकी रचनाओं के आकर्षण, प्रभाव और भव्यता का आनंद लेने के लिए एक विशेष दिन दिया जा सके। इसी दिन विश्व के सबसे प्रसिद्ध कलाकार Pablo Picasso का जन्मदिन भी होता है। Pablo Picasso स्पेन के महान चित्रकार थे। ये 20वीं शताब्दी के सबसे अधिक चर्चित और विवादास्पद और समृद्ध कलाकार थे। कलाकार अपने काम को करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। वे हमारे आसपास की दुनिया में सुंदरता जोड़ते हैं। अधिकांश कलाकार कई अलग-अलग माध्यमों से काम करते हैं, बल्कि कलाकार शब्दों में चित्रकार, फोटोग्राफर, मूर्तिकार, singers, dancer, writer, actor, digital artist और बहुत कुछ शामिल है। लिखित कार्यों से बहुत पहले कला आई थी। प्राचीन काल से कला ने विचारों का संचार किया है और महत्वपूर्ण घटना का रिकॉर्ड रखा है। कला अतीत से जुड़ाव प्रदान करती है। अपने काम के माध्यम से वे कहानियाँ सुनाती हैं और परंपराओं को आगे बढ़ाती हैं। इसलिए ये दिवस मनाया जाता है। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and.